देखिए, इस वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं JavaScript की प्लेलिस्ट। फालतू टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज, JavaScript है क्या? JavaScript क्या है? एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। सिंपल सी कहानी है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ऐड क्या करता है ये? फंक्शनैलिटी ऐड करता है वेब पेज पर। आपने गूगल क्रोम खोला, आपने मोजिला फायरफॉक्स खोला। पुराने ज़माने में स्टैटिक वेबसाइट्स होती थी। तो पुराने ज़माने में ऐसी वेबसाइट्स होती थी, बेसिकली इन्हें बोलते थे स्टैटिक वेबसाइट्स। ये क्या है? हाइपर लिंक है। अगर आप किसी भी लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक पेज खुल जाएगा, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा, ठीक है। बेसिकली एच टी एम एल होती थी एंड सी एस एस होती थी। लेकिन करंटली, करंटली सभी वेबसाइट्स कुछ ना कुछ JavaScript, थोड़ी बहुत JavaScript यूज करती ही हैं। इसी वेबसाइट की बात करूं मैं तो दिखने में तो क्या है, plain H T M L and C S S, but अभी भी कुछ ना कुछ JavaScript ये भी यूज कर रही होगी, ठीक है। यानी कि पुराने जमाने में इससे भी बेकार वेबसाइट्स होती थी जहां पर कुछ नहीं होता था H T M L and C S S के अलावा। तो JavaScript क्या है? एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो कि फंक्शनैलिटी ऐड करती है टू वेब पेज। इसका मतलब बताऊंगा क्या है, यानी कि आप कुछ कर सकते हैं JavaScript की मदद से, आप कुछ कर सकते हैं on a single web page, ठीक है। आप गेम खेल सकते हैं, ठीक है, आप कुछ टाइप कर सकते हैं, बटन क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यूट्यूब ओपन किया, यहाँ पे मैं कुछ लिखना स्टार्ट करता हूँ, सजेशंस आते हैं, ठीक है। ये क्या है? JavaScript में से किसी चीज़ पर हवर करता हूँ तो क्या हो रहा है, वीडियो चलने लगी। ये क्या है? JavaScript है। इन थ्री डॉट्स पे मैं हवर कर रहा हूँ, लिखा रहा है सेटिंग्स, ये क्या है? JavaScript है। यहाँ पे क्या है, शो मोर का बटन आ रहा है, इस पे प्रेस किया मैंने तो और वीडियोस आ गई। ये क्या है? JavaScript है। तो JavaScript क्या करता है? Adds functionality to web pages, उनको डायनामिक बनाता है, ठीक है। ठीक है भाई, समझ गए हैं कि भाई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और क्या करता है, फंक्शनैलिटी ऐड करता है, उनको डायनामिक बनाता है वेब पेजेस को, ठीक है, सही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं। उन्नीस सौ पचानवे की बात है, Netscape ब्राउजर ने ये स्टार्ट करी, ठीक है, Netscape ब्राउजर ने। अब Netscape ब्राउजर का आपने नाम भी नहीं सुना होगा, लेकिन उस समय था एक ब्राउजर Netscape, ठीक है। उसने 1995 में JavaScript लिखी अपनी, ठीक है, यानी कि कुछ डायनामिक चीजें उस पर्टिकुलर ब्राउजर में होने लगी, यानी कि सिर्फ और सिर्फ Netscape में हो रही थी वो अच्छी चीजें, ठीक है, वो डायनेमिक चीज़ है। फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर भाई साहब आए, उन्होंने भी, उन्होंने भी अपनी JavaScript लिखी, ठीक है, ताकि वो डायनेमिक चीज़ें उनके ब्राउजर में भी होने लगे, सही बात है। तो उस समय के डेवलपर्स क्या कर रहे थे, उन्होंने एक वेबसाइट बनाई, वो डिफरेंट डिफरेंट कोड लिख रहे थे अलग अलग ब्राउजर के लिए, क्योंकि Netscape की अलग JavaScript है, इंटरनेट एक्सप्लोरर की अलग JavaScript है। तो डेवलपर क्या करेगा, अगर उसको Netscape पे चलानी है वो वेबसाइट तो अलग JavaScript लिखेगा, अगर इंटरनेट एक्सप्लोरर पे चलानी है तो अलग JavaScript लिखेगा, ठीक है। ऑब्वियसली फालतू का काम बढ़ रहा था डेवलपर्स के लिए। इसी चीज को ओवरकम करने के लिए आया EcmaScript, जिसे बोलते हैं ES। EcmaScript क्या है? EcmaScript है JavaScript का स्टैंडर्डाइज्ड वर्जन, ठीक है। एक्मा इंटरनेशनल करके एक कंपनी है, ठीक है, वो काफी सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के स्टैंडर्ड डिफाइन करती है, ठीक है। बल्कि लैंग्वेज नहीं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनके वो स्टैंडर्ड डिफाइन करती हैं और वो कंपनीज को फॉलो करनी पड़ती हैं। बात कर रहे थे हम EcmaScript की, तो एक्मा इंटरनेशनल ये जो कंपनी है इसने एक स्टैंडर्ड रखा कि भाई देखिए हमें पता है काफ़ी सारे ब्राउजर्स हैं, ठीक है, अगर अलग अलग JavaScript के वर्जन होंगे सभी ब्राउजर में तो developer को मुश्किल पड़ेगी, ठीक है। तो ECMAScript I standard version of JavaScript की, देखिए सभी ब्राउजर ना इस स्टैंडर्ड को फॉलो करेंगे ताकि एकमात्र एकमात्र JavaScript हो जाए, developer को एक ही बार कोड डिप्लॉय करना पड़े और सभी ब्राउजर्स में वो चल जाए, ठीक है। The terms ECMAScript and JavaScript are often use interchangeably. तो ऑब्वियसली EcmaScript और JavaScript इंटरचेंजेबली यूज करते हैं लोग। ECMAScript is essentially the standardization of JavaScript programming language, बताया मैंने आपको अभी। JavaScript क्या है मतलब? JavaScript is an implementation of the ECMAScript specification. सही बात है भाई, जो स्टैंडर्ड लिख दिया है उसका इंप्लीमेंटेशन है वो JavaScript जो हम पढ़ेंगे। अब जो स्टैंडर्ड हैं वो ऑब्वियसली अपडेट होते रहते हैं, E S one, E S two, E S three, जो लेटेस्ट चल रहा है वो ई एस थर्टीन चल रहा है। अब देखिए अच्छी बात है कि भाई EcmaScript स्पेसिफिकेशन आ गई है, ठीक है, जो ब्राउजर्स हैं वो उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। लेकिन JavaScript इंजन जो कि हर ब्राउजर में होता है, जो कि एग्जीक्यूट करता है JavaScript के कोड को, ठीक है, वो तो हर ब्राउजर अपना अलग-अलग बनाएगा, ठीक है, यानी कि गूगल क्रोम में अलग JavaScript इंजन होगा, फायरफॉक्स में अलग JavaScript इंजन होगा, एंड इंटरनेट एक्सप्लोरर में अलग JavaScript इंजन होगा। सही बात है, यानी कि हम कह सकते हैं different browser have their own implementation of JavaScript. समझ रहे हो बात को? स्टैंडर्ड बन गया है, ठीक है, लेकिन उनका अपना अलग-अलग इम्प्लीमेंटेशन है, वो अलग-अलग उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, ठीक है। सिमिलर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें कुछ ब्राउज़र में नहीं चलेंगी फॉर श्योर, ठीक है। कोई देर से अपडेट होता है, कोई फटाफट अपडेट हो जाएगा। जैसे मान लीजिए अभी ई एस थर्टीन चल रहा है, तो हो सकता है किसी ब्राउज़र ने अपने इंजन को अपडेट नहीं किया हो तो उस पर ई एस थर्टीन वाली चीज़ें नहीं चलेंगी। तो उसी के लिए can I use dot com website आई। ये वेबसाइट बताती है अगर आप कुछ यूज़ करना चाह रहे हैं, ठीक है, आप कुछ भी यूज़ करना चाह रहे हैं JavaScript में, तो आप can I use dot com पे जाइए, वहां पर लिखिए कि भाई मैं इस चीज़ को यूज़ करना चाह रहा हूँ, तो वो लिस्ट दे देगा कि क्या आप ये जो फीचर है जो आप यूज़ करना चाह रहे हो वो किस किस ब्राउजर पे कंपेटेबल है। ये तो बाद की बात है, ठीक है, ये तो बाद की बात है। हमें JavaScript स्टार्ट करने के लिए इन सभी चीजों की टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। मैं बता रहा हूं कि भाई स्टार्ट कहां से हुई, ठीक है, क्या यूज है JavaScript का, ब्राउजर कैसे इंप्लीमेंट कर रहे हैं इसको, और क्या-क्या लिमिटेशन है। ये मैंने ओपन की हुई है कैन आई यूज, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एरो। JavaScript में कुछ होते हैं एरो फंक्शंस, ठीक है, क्या होते हैं फर्क नहीं पड़ता, मैं बता रहा हूँ आपको कुछ कि भाई डिफरेंट ब्राउजर्स का अपना अलग इंप्लीमेंटेशन होता है JavaScript का, ठीक है। क्या फिर हमें सभी ब्राउजर्स की अलग अलग पढ़नी पड़ी? नहीं, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। हमें हर ब्राउजर की JavaScript नहीं पढ़नी है, वो एक ही JavaScript